तो इस क्वेश्चन में हमें क्या दिया गया है, एक फिगर है, ठीक है। यहाँ पर हमारे पास एक पोटेंशियोमीटर है जिसमें एक टू वोल्ट का ई एम एफ यूज़ किया गया है, किसके लिए, ताकि हम वन पॉइंट फाइव वोल्ट के सेल का इंटरनल रेजिस्टेंस पता कर सके, ठीक है। और देखिए इस क्वेश्चन में और क्या चीज़ें दी गई हैं कि एक बैलेंस पॉइंट है हमारा सेल का, जब हमारा सर्किट क्या था, ओपन था, तो उसका जो बैलेंस पॉइंट है वो कहाँ पर है, seventy six point three centimetre पर। और यहाँ पर हमने एक रजिस्टर, जब रजिस्टर यूज़ किया, ठीक है, नाइन पॉइंट फाइव ओम का जब रजिस्टर हमने यूज़ किया एक्सटर्नल सर्किट पर, ठीक है, एक्सटर्नल सर्किट के सेल पर, ठीक है, सेल के एक्सटर्नल सर्किट सर्किट पर जब हमने नाइन पॉइंट फाइव ओम का रजिस्टर यूज़ किया, तब जो हमारा बैलेंस पॉइंट था वो कहाँ पर आ गया, शिफ्ट हुआ और sixty four point eight centimetre पर पहुँच गया, ठीक है। अब देखिए, तो अब हमें यहाँ बताना है कि इंटरनल रेजिस्टेंस सेल का क्या होगा, ठीक है, इंटरनल रेजिस्टेंस सेल का कितना होगा। तो देखिए ये हमारे पास क्या है, यहाँ पर डायग्राम है, ठीक है। देखिए ये टू वोल्ट का ई एम एफ हमने यूज़ करा, यहाँ पर हमारे पास वन पॉइंट फाइव वोल्ट का सेल भी है, और देखिए हमें इस सेल का इंटरनल रेजिस्टेंस बताना है सर्किट के अंदर, ठीक है। और देखिए जब हमारे पास ये सेल था तो यहाँ पर जो हमारा बैलेंस पॉइंट था वो इस पॉइंट पर आ, आ रहा था, ठीक है, इस पॉइंट पे हमारा क्या था, बैलेंस पॉइंट था। लेकिन जब हमने एक रजिस्टर यहाँ पर यूज़ किया, ठीक है, एक रजिस्टर को हमने यूज़ करा, तो जो हमारा बैलेंस पॉइंट था वो यहाँ से चेंज होके यहाँ पहुँच गया, ठीक है। चलिए तो अब हमें ये बताना है कि यहाँ पे आर की वैल्यू क्या होगी, ठीक है, यहाँ स्मॉल are की वैल्यू कितनी होगी, ठीक है, ये हमें बताना है। तो देखिए इस क्वेश्चन में हमें क्या क्या गिवन है, सबसे पहले हमें वो लिखना है। तो गिवन हमें क्या दिया गया है यहाँ पर कि बैलेंस पॉइंट, ठीक है, हमारा जो बैलेंस पॉइंट है, ठीक है, बैलेंस पॉइंट ये कब का है, ये हमारा बैलेंस पॉइंट एल वन है, और ये एल वन कब होगा, जब हमारा सर्किट क्या था, ओपन था, ठीक है। ये हमारा सर्किट जब ओपन था तब ये हमारा क्या था, बैलेंस पॉइंट था, ठीक है, मतलब एल वन था। तो एल वन की वैल्यू कितनी थी, seventy six point three centimetre की थी, ठीक है, seventy six point three centimetre की वैल्यू थी। अब देखिए और क्वेश्चन में हमें क्या दिया गया है कि एक हमारा एक्सटर्नल रजिस्टर है, ठीक है, एक एक्सटर्नल रजिस्टर है, ठीक है, एक्सटर्नल रजिस्टर जिसको हमने नाम क्या दे दिया, कैपिटल आर, ठीक है, कैपिटल आर नाम दे दिया। तो यहाँ पे उसकी वैल्यू कितनी है, नाइन पॉइंट फाइव ओम्स की। और देखिए और हमें क्या दिया गया है, एक बैलेंस पॉइंट है हमारे पास, ठीक है, ये हमारा न्यू बैलेंस पॉइंट है, ये न्यू बैलेंस पॉइंट है तो यहाँ न्यू बैलेंस पॉइंट की वैल्यू, मतलब ये एल टू दिया गया है हमें, और इसकी वैल्यू कितनी है, sixty four point eight centimetre की है, ठीक है, sixty four point eight centimetre की। तो देखिए यहाँ पर हमें क्या बताना है, स्मॉल are की वैल्यू बतानी है, ठीक है, किसकी वैल्यू बतानी है, स्मॉल are की वैल्यू बतानी है। तो देखिए तो हमें यहाँ क्या फाइंड करना है, तो फॉर इंटरनल रेजिस्टेंस, ठीक है, फॉर इंटरनल रेजिस्टेंस, ठीक है, स्मॉल are, तो इसकी वैल्यू क्या होगी अब हमें यहाँ पर ये बताना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हमारे पास एक रिलेशन होता है, अगर पोटेंशियोमीटर का केस हो तो यहाँ पे हमारे पास एक रिलेशन है, ठीक है, स्मॉल are के लिए कि स्मॉल are क्या होता है, equal to L one by L two minus one और इंटू are, ठीक है। तो ये are is equal to क्या होता है, L one by L two minus one into R, जो हमारा रजिस्टर हमें दिया होगा, ठीक है। तो यहाँ से हम आर की वैल्यू एक क्या निकाल सकते हैं कि जो आर होता है वो किसके इक्वल होगा, L one minus L two, division में क्या आ जाएगा पूरा एल टू आ जाएगा, ठीक है, और यहाँ पर इंटू are होगा, ठीक है। अब हमें क्या करना है, स्मॉल are की वैल्यू के लिए इन सब की वैल्यूज को यहाँ पर पुट करना होगा। चलिए तो वैल्यूज को यहाँ पर सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो देखिए अभी हमने एक रिलेशन क्या निकाला कि are is equal to क्या है, L one minus L two divided by L two और इंटू are, जो हमारा रजिस्टर हमें दिया गया है, ठीक है। तो देखिए जो स्मॉल are होगा, एल वन की वैल्यू कितनी दी गई है हमें, सेवेंटी सिक्स पॉइंट थ्री, और एल टू की value sixty four point eight, और नीचे भी क्या आ जाएगी, सिक्सटी फोर पॉइंट एट की वैल्यू आ जाएगी, और इंटू are. और यहाँ पर आर की वैल्यू क्या थी, यहाँ हम आर की वैल्यू लिख देते हैं, तो आर की वैल्यू हमें क्या दी गई थी, नाइन पॉइंट फाइव ओम्स की वैल्यू दी गई थी, ठीक है। चलिए तो स्मॉल are की वैल्यू क्या होगी यहाँ पर, देखिए अगर इन दोनों को हम माइनस करते हैं तो वैल्यू क्या आएगी, eleven point five division sixty four point eight और multiply by nine point five ohms आ जाएगी। मतलब अगर हम आर की वैल्यू को सॉल्व करते हैं, ठीक है, आर की वैल्यू को अगर हम सॉल्व करेंगे तो इसकी कुछ वैल्यू आएगी one point sixty eight ohms की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। और अगर इसे हम अप्रॉक्स करें, ठीक है, तो यहाँ हम क्या कहेंगे कि अप्रॉक्स, ठीक है, वैल्यू ऑफ are, तो अप्रॉक्स वैल्यू ऑफ are क्या होगी, वन पॉइंट सेवन ओम्स की होगी, ठीक है, वन पॉइंट सेवन ओम्स की वैल्यू होगी, ठीक है। मतलब हम कह सकते हैं कि जो हमारा इंटरनल रेजिस्टेंस है, ठीक है, इंटरनल रेजिस्टेंस है of one point five volt cell कितना है, वन पॉइंट सेवन ओम का है, ठीक है, कितना है, वन पॉइंट सेवन ओम का इंटरनल रेजिस्टेंस है, ठीक है। तो ये हमारे यहाँ पर आंसर आ गया।
इससे आसान सॉल्यूशन और कहीं नहीं।